कि यह नमस्कार दोस्तों मैं विराड़ चोदरी शुबागत आपके अपने वीडियो इस्पेसिली जोइनिंग लेटर में यह क्या लिखा वा गया यह किस के लिए है कई तो सरके किसलिए इसका क्या करना इसको कैसे भरना एक रिखाए उसमें प्रोब्लम हो निरी उस लोग मेरे को पुलीश वेरिफिकेस्टन वाला नहीं है उसमें कौन-कौन से डोकॉमेंट्स दिया गया दोस्तों इस बार करेक्टर सेटिफिकेट ही मंगा गया आपको साथ में पुलीश चरीत परमान पत्तर जैसे करेक्टर सेटिफिकेट है वो कहां बनाना उसका जैसे एसडियम वाला दिया है अगर दूसरा दिया तापको कहां से बनाना है तो दूसरा बनता हो पुलीश टेशन से बनता है और इस बार जो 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 इनिंग लेटर है कईयों के नहीं की कुछ के आया है सब कि कहां लग लग है लेकिन इसलिए पुल डिटेल बस जोइनिग लेटर की ऑपर Б voltages यह बना रहा हूं तो आप अच्छे से देख लीजिए ताकि आपको कोई भी परेशानी नहीं हो तो इसमें पहला से पहला पॉयंट लिका हो रहता है वह रहता है आपका जनम परमान पत्र अगर आपने नहीं बना रहा तो बना लीजिए जनम परमान पत्र बन जाएगा अब नहीं तो ये टेंथ क्लास की महर से भी पूरुव होता है लेकिन बन जाएगा जनम परमान पत्र आप तो बना लेना इसमें कोई बड़ी बात नहीं जो फोटू चाहिए वह तो आप सभी को पता इसके लाव जाति परमान पत्र की उसमें एक वेदिता दी हुई है जाति पर आप नया बना लीजी दोस्तों वह 3 से अगर ज्यादा पुराना है तो आपको परेशानी अब मेरे को बार-बार बोलते हैं जाती परमानपतर के देल आपको बड़ा पता है किसाथ मेरे कहल से एक साल ही होती है किसी अलग ड़ल सेट में कुछ अलग रूल हो सकता है जाती प्रमान पतर चाहिए और बना लेड़के अब किसे लोग में यह भी बोलते हैं कि से हमारा सेलेक्ष이네रल से हुआ है तो क्या आपको जाती पर्मान पतर लेके जाना बिल्कुल लेके जाना है वह सेलेक्षन लिस्ट है कि पहली बात है आपको जो जनम परमान पति जरूर बना लिजिए अगर नहीं गर इसके बिता ही फाल दूंप आपके पास में हो नहीं हैसे अभधी पता बात है आपका परमान पत्र बनता है और सरपन्स चे कुछ ऐसा बनता है तो वो जुरूर सेटिपिकेट आप बना ले जिसके जो लिखावा है वो पॉइंट आप जुरूर फिल अप कर ले उसके बाद में जो टेंट आपकी फोटू आ वो तो होगी उसमें आपके माता फिता कही कई भी कोई डीटेल नहीं मांगी है इसलिए कुछ लोग मेरे को बार बार जो मैसेज करता है कि सर्फ मेरे फादर के नाम में यह मिश्टेक है यह काफी मेरे पास में क्यों सिनाते हैं इस परकार से लेकिन अगर उनका प्रूब कुछ नहीं लगता लेकिन आप जो फोटो को पीए कि कोई भी आप प्रमान पत्र आप मतलब उनका लेकर जो लेकिन मैं जब बता रहा हूं ना कि एज एज के लिए आपको आशकता जुरूर पड़ेगी तो उसके लिए आप जुरूर ले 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 इसके अलावा रिसेंट की फोटो है वो तो आप सभी को पता कि रिसेंट की रिका यह कोई भी डॉकमेंट्स तो वो जुरूर अपे ले लेना ताक्र आपको इस वी एस्वीड़ा बनी रहेगी होनफ prettक कशनपने कोब लगाना करे एलोंमेर दावान पर को मतलब नहीं रगा है है उस trump मतलब नहीं वहां से आपके नहीं ज़शननी शुरूई पटीया यहां पर जो डोकोमेंट जो चीजे लगाते हैं आपको सई से लगानीए इकीखि यही आपके सारुइश में दौना कर भादान है यह नहीं तो उसके लिए आपको चंतित नहीं होना बार-बार यह बिल्कुल नहीं वाला लगा सकते हो कोई प्रोब्लम नहीं आप वह पुराना उससमें वेलिड था अभी वह वेलिड नहीं तो आप नहीं बनागे नहीं लगा सकते हो उसमें कोई आपको परेशान होने वाली बात नहीं पासपोर्ट सा इस फोटु जरूर ले लिए ना पंच उसमें करते हैं सील लगा कि यहां मुझे पता कि है अभी रंडवा है इसके भी साधी नहीं हुई है तो वह आप जरूर बना ले ना था कि आपको भवी से काम में आएगी और इसके अलावा यह डोकुमेंट्स लेने के लगा आपको पांच जार उपे जैसे उसमें जरूर ले जब आप अकाउंट उपन करें उस अकाउंट से आपको स्विधा बनी रहेगी क्योंकि आप जहां पर भी जाओगी पांपे से ट्रांसफर करने की स्विधा आजकल सब जगह हैं तो आप आपका जहां पर वहां पर आपी मेस मनी जो चार्जार रुपे जमा होती तो जमा करने में आपको स्विधा बनी रहती है बाइंड केस आपका चोरी भी हो सकता है और उसमें इस्ट्रक्शन दिया वाज साप साप की कोई भी सोने होने की बस्तों आप पहन के नहीं यह चीज आप इस जानक ना कोई भी महेंगी बस्तों अगर आपके पास में जैसे स 500 बंदों की एक साथ जोइनिंग होती है एक ही गुरूप से इंटर में वहां पर बहुत बढ़ा का रहता है पता नहीं चलता कि कौन किदर हो जाए कुछ गूम हो जाए इसलिए कोई वस्तों आप पहन के नहीं आना चाहिए लड़के हो चाहिए ठीक है तो अलका फुलका आ और स्थाइन करवा नहीं है थДа लें कि लेकितार नहीं हो तेल थिवेड़के बहुत-टे रख यहां कर दो कि थोखोए दोर के लाउने की रहा है ने टाकि आपको आपको अगर इकग्ठाइम दो एक इसनों और बनता है मेरे को अधिकतर लोग पुछते हैं कि सब्सक्राइब करने तो उसके लिए टाइम मिलेगा क्या इतके बारे में पहले बता चुका हूं लेकिन फिर भी बता दूं कि ट्रेनिंग आपको चुटी मिल जाती है लेकिन यह नहीं कि आपको बार-बार क्यों ग्रशे सब्सक्राइब क्यारत अब है ट्रेंग में शाय लेकिन आपको बार-बार त्रेणिंग में आप जाते रहे चूटी देते रहे ऐसा नहीं होगा थिक कहें लेकिन आप फोरम एक्जेरी जरूर कर लेना आपका ट्रेनिंग सेंट्र सेंट्र हो अगर गया इस से पढ़ने का भी मोका मिल जाएगा यह में बार बार बोलता हैं तो अपनी एज्यूकेशन को भी कंट्वी रखी तैकि जहां आप लगे हो इसे आगे बढ़ सको जीवन में तो दोस्तों यह जो चीजे इनको अच्छे से सुववस्तित कर लेना जूसमें लिखावा और कुछ सम अब आपको रिप्लाइड देंगा टिप टाइम लग सकता है पांच दिन भी लग सकते हैं तीन देन भी लग सकते हैं क्योंकि इसके बाद में ड्यूटी भी बहुत रहती है तो ताइम मिल पाना मुस्किल है लेकिन आगर किसी को ज्यादा है प्रोल्ब्लम मेसेज करता तो एक-दू दिन का समय लगता है लेकिन में रिप्लाइ करने को सिस जरूर करता हूं ठीक है तो जयाद जयादा